पेशे 12 जुलाई सोमवार सुबह की रास्थान की पंद्रा बड़ी खबरें मुख्यमंद्रे ने लिखा कि अपराद में वृद्धी और अपराद पंजीकरण में वृद्धी में अंतर है और कुछ लोग दोनों को एक मानने की गर्थी कर लेते हैं एंसे आर्बी ने माना है कि आंकड़ों में वृद्धी राज्य में जन केंद्रित योजनाओं वे नीतियों के फलस्वरूप हो सकती है जपर में तेज बारिश के बीच रविवार को आमेर महल में बने वॉस टावर पर बिजली गिर गई यहां घूम रहे 35 से ज़्यादा टूरिस्ट इसकी चपेट में आ गए जपर के पुलिस कमिशनर आनंद श्रीवास्ताव ने मीडिया को बताया कि आमेर के लिए और उसके आसपास के इलाके में बिजली गिरने से 16 लोगों की मौत हुई है गटना में कई लोग पहाड़ी से नीचे ज़ाड़ियों में गिर गए गायलों में अभी कई की हलत गंभीर बनी हुई है फिलहाल रेस्क्यू आपरेशन चौला है मामले की खबर लगते ही पुलिस और स्चर्फ की टीम रेस्क्यू आपरेशन के लिए पहुँच गई राजे में कई जगा बिजली गिरने की घटनाई हुई है इनमें 20 लोगों की जान गई है कोरोना ग्राफ के लगातार कम होने के बावजूद कोचिंग अक्षाएं संचालित नहीं करने की अनुमती नहीं देने का संचालकों ने विरोध करते हुए आंदोलन की घूशना की है औल कोचिंग इंसिट्टिूट महासंग की ओर से रविवार को जयपूर के सांगाने असित पिजड़ा पॉल गोशाला में कोचिंग संचालकों की बैठक का आयोजन हुआ बैठक में कोचिंग संचान लाइबरेरी खोलने की मांग की गई औल कोचिंग इंसिट्टिूट महासंग के प्रदिशा ध्यक्ष अनिश कुमार ने बताया कि कोचिंग संसानों को खोलने के आदेश और राहत पैकेज देने के समन्द में मुख्य मंत्री और प्रधान मंत्री को ग्यापन भेजा जा चुका है रासान की पूर्व मुख्य मंत्री वसंद्रा राजे ने आकाशे बिजली गिरने से हुई मौतों पर दुख चुताया है सोशल मीडिया के माध्यम से राजे ने लिखा कि कोटा जिले के कर्वास गाओं में चार बच्चों तसा धौलपूर जिले के कुदिनना गाओं में तीन बच्चों की मृत्वी का दुखत समाचार प्राप्ध हुआ वही जहालावार बारा एवन जैपूर में भी आकाशे बिजली गिरने से जनहानी एवन पशुधन को नुकसान पहुंचने की सूचना मिल रही है मैं इश्वर से सभी दिवंगतों की आत्मा को शांती, घायलों के स्वास्ते लाब और परिजनों को धैरे प्रदान करने की काम ना करती हूं उन्होंने कहा कि आकाशे बिजली गिरने से कई शेत्रों में जानमाल का भारी नुकसान हुआ है जिसका हम सभी को बहुत दुख है वहीं मौसम विभाग ने अगले कुछ दिनों में रासान सहित उत्री भारत के कुछ राजियों में भारी बारिश की चितावने भी जारी की है आमजन से मेरी अपील है कि ऐसी किसी भी तरह की प्राकरतिक आपदा से घबराएं नहीं और ना ही अफरा तफरी मचाएं अफ़ाहों से बस्ते हुए मौसम विभाग या फिर प्रश्वासनिक अदिकारियों के निर्देशों का पालंग करें तथा विशम परिस्थितियों में एक दूसरे की सहायता जरूर करें जैपन में जोलाना लेपर्ट रिजर्व से एक बार फिर खुश खबरी सामने आई है जोलाना लेपर्ट रिजर्व में मादा लेपर्ट गजल अपने दो शावकों के साथ कैमरे में ट्रेस की गई इसके बाद मन विभाग ने अपने सुरक्षा घेरा यहां बढ़ा दिया है गर तरफ है कि सफारी में लगातार लेपर्ट शावक देखे जा रहे हैं इस साल जोलाना जूंगल में नो लेपर्ट शावक कैमरा ट्रेप में देखे गए हैं यहां शावकों समेत अब नियोजक मिल सकेंगे नगरपाल का प्रिश्वासनेक व्यतक्निक की सेवा नियमों में बदलाव करते हुए सहायक नगर नियोजक उप नगर नियोजक और वजिस नगर नियोजक के पदों के प्रावधान पहले बार लागू किये गए हैं इसके चलते अब स्वायत श्वास नियू मेक्सिको की स्पेस सेंटर अंतरिक्ष की ओर रवाना हुई इसी के साथ वे अंतरिक्ष का सफर करने वाली भारत में जन्मी दूसरी महिला बन गई हैं इससे पहले हर्याना में जनम लेने वाली कलपना चावला ने अंतरिक्ष की ओड़ान भड़ी थी इनके अलावा स्टर्डन लीडर राकेश शर्मा और भारतिय मूल की सुनिता विल्यम्स भी अंतरिक्ष की यात्रा कर चुके हैं एक शक्तिशाली सोलर तुफान बहुत तेजी से धर्ती के तरफ पढ़ रहा है इसके रफ्तार 1.6 मिलियन किलोमेटर प्रति घंटा है स्पेस एजेंसी का क्याना है कि इसके रफ्तार भी बढ़ सकती है तुफान धर्ती से सोलवार को किसी भी समय टकरा सकता है धर्ती के मैंगनेटिक फिल्ड पर इसका गहरा असर पढ़ सकती है इससे टीवी और मोबाइल फोन के सिगनल कमजोर पढ़ सकते हैं राज़ान के कई हिस्सों में रविवार को हलकी से भारी बारिश दर्च की गई राज़ानी ज्यपूर में देश शाम तक 63 मिलिमेटर बारिश दर्च की गई मौसमी भाग के प्रवक्ता के अनुसा रईवार को भरतपुर, कोटा, उदैपुर, अजमीर और जैपुर संभाग के अधिकतर हिस्सों में मौनसुन सक्रिय हो गया रावधानी ज्वैपुर में रईवार देश्यम, आसमान में काले बादल छाय और तेज हवाओं और मेग गरजन के साथ तेज बारिश का दौर शुरू हुआ जो काफी देर तक चला धौलपुर जिले में सरमत्रा उठखंड के गाउं मानपूरा में अवैड रांसफार्मर पर कारवाही करने पहुँची विद्युत निगम की टीम को ग्रामिनों को गुस्से का सामना करना पड़ा कारवाही से उग्र हुए ग्रामियों ने विदुत निगम की टीम पर लाठी डंडो और पत्थरों से हमला बोल दिया टीम ने खेतों में भाग कर जौन बचाई हमले में कई कार्मिक खायल हो गए इनमें तीन जनों को गंभीर हालत में सर्मत्रा अस्पताल में भर्ते कराया गया है देशाम को आरोपियों को गाउं में पकड़ने पहुंची पुलिस पर भी ग्रामियों ने हमला कर दिया ऐसे में पुलिस कर्मियों ने खेतों में भागते हुए जौन बचाई ग्रामिनों ने पुलिस कर्मियों की गाड़ियां भी तोड़ दी चितरकूट में राष्टे स्वम सेवक संग के पांस जनों के मंथन में राम जनम भूमे ट्रस्ट के जमिन विवात का मुद्दा भी उठा दरसल इस विवात को लेकर मीडिया जनता और विपक्ष सभी की नजरें संग के स्टैंड पर है माना जोरा था कि संग के मंथन में चंपत राय को टोस्ट के महामंत्री पत से हटाय जाने का फैसला लिया जो सकता है पर ऐसा नहीं हुआ चितरकूट पहुँचे चंपत राय ने संग के सामने अपनी दलीले रखी और उन्हें फिलहाल अभैदान मिल गया है लेकिन शत के साथ संग ने अभी उन्हें महामंत्री पत पर बनाय रखने का फैसला लिया है प्रताफगर जुले में किसानों को एक वश पहले का फसल बीमा राशी नहीं मिली है वहीं अब खरीफ की फसल का बीमा किया जो रहा है जिसमें बीमा प्रक्रिया ऑनलाइन होने से फोटल और वेफारिक होने के कारण अधर जूल में है ऐसे में किसानों को दोहरी मार्ट छेलनी पड़ रही है किसानों ने सरकार से इस मामले में हसक शेप कर किसानों को बीमा राशी दिलाने की मांगी है जिले में पहले ही किसानों की हालत खराब है वहीं दूसरी और गतवश 2020 में खरीफ की फसल में सोयविन की फसल का खंड व्रिस्टिक के नुकसान हो गया है रास्तान के वन और प्रेवन मंत्री सुखराम विश्णोई ने रविवार को जैसल में जिले के विभी निशेतरू का दोरा किया और स्वासिकेंद्र और ग्रामीन विकास कार्यों का निरिक्षन किया विश्णोई ने हमीरा और कानोद में महात्मा गांधी नरीगा योजना के तहर चल रहे नाड़ी खुदाई के कार्यों का निरिक्षन किया प्रभारी मंत्री ने महा नरीगा के इन कार्यों पर श्रमिकों के लिए की गए विवसाओं को देखा तथा विश्ण कर्मी को देखते हुए अच्छी विवसाइं करने के निर्देश दिये कुरुनाकार में जहां हर कोई सफर नहीं कर सकता और हर सुविधा अपने आसपास ही चाहता है इसी को देखते हुए दिव्यांगों की सेवा के लिए विशेश वैन बनाई गई है ये वैन प्रभा एवं कनक राज गोलिया नियू योर्क USA की ओर से उनके माता पिता कंको देवी और धनराज गोलिया जोदपूर के याद में भीट की गई दिली में रिवार कॉन लॉक 7 की गाइड लाइन चौरी की गई इसमें 50% शमता के साथ सभी तरह के टेनिंग सेंटर खोलने की छूट दी गई है अब स्कूल, कॉलेज, स्किल डवलपेंट समेथ पुलिस और आर्मी की चेनिंग देने वाले सेंटर्स को अनुमती लेने की जरुवत नहीं होगी इनके अलावा अकैडमिक प्रोग्राम के तहत होने वाली गैधरिंग के अनुमती भी दी गई है इसमें स्कूल, कॉलेज से जोड़ी मिटिंग शामिल है तो फिनाल इस पुलेटिन में इतना ही फिर हाजर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ SBT News के और भी वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें